रुडकी में चावनी के पास रेलवे ट्रैक पर मिला गैस सिलिंडर उत्तराखंड में लक्सरुड की रिल्वे ट्रैक्ट पर धंडेरा क्षेत्र में चावनी के पास भूछडी रिल्वे से करीब 300 मीटर आगे शनिवार को सुभा पौने 7 बजे 3 किलो का एक खाली गैस सिलिंडर मिलने से हड़कम्प मच गया धंडेरा स्टेशन मास्टर ने सिलिंडर को कबजे में ले लिया जबकि जी आरपी और कोतवाली पुलीस मामले की जाँच में जुट गई है सुरक्षा बल पोस्ट लक्सर के SI नरेंद्र सिंग नेगी और रुड़की के SI बसंत लाल मौके पर पहुँचे ट्रैक पर किमी 1553 बटा एक अप लाइन के बीच तीन किलो का एक सिलिंडर पड़ा था रेलवे अफसरों के मताबिक जिस जगह पर गैस सिलिंडर मिला वहाँ पर रेलवे पट्री के एक और सैन्य एरिया की दीवार है मौके पर पहुची रेलवे की टीम के कर्मी ने सिलिंडर उठाया तो वह खाली था जिसे स्टेशन मास्टर धंडेरा ने अपनी सुपुर्दगी में रख लिया देंडेरा से लंडेरा के मध्य एक खाली सिलिंडर छोटा कल बरामद हुआ था इस सम्मध में स्टेशन अधिक्षक के द्वरा दी गई तहरीर पर अंतरगत धारा 150 का रेल अधिनियम के अंतरगत बनाम अग्यात अवियोग पंजिक्षक किया गया है और जांच की जा रही है देखे ऐसी किसी भी संभावना के बारे में कोई ठिपणी करना समिचीन नहीं है लेकिन सभी संभावित पहलों से घटना के बारे में जनकारी जुटाई जा रही है अवियोग पंजिक्षक किया गया है अंतरगत धारा 150 का रेल अधिनियम बनाम अग्यात देखे ये नेंतर जो पैट्रोलिंग होती है वो सारी चीज़े चलती रही है चलती रहेंगी नेंतर बरती जाती है और इसी लिए ये चीज जो सामने आई है वो ततकाल ही संभ्यान में सभी किया गई और जो अभियोग पंजिक्षक किया गया है उसमें अग्रिम जाच की जा रही है